और राइट तो क्या होती है धारा 326 A of IPC तो इतनी छोटी वीडियो इतनी बेसिक कंसेप्ट है कोई इंट्रो की जरुत नहीं है तो लेट्स लीव दा इंट्रो लेट्स स्टार्ट दे डिसक्रसन तो सेक्शन 3 26 A of IPC डीन करती है एसिड अटेक से यानि कि कोई परसन किसी परसन के उपर एसिड से अटेक कर दे यहां अटेम्ट की बात नहीं हो रही है अटेक की बात हो रही है कोई इस पर हमला कर दे यानि कि एक परसन ने दूसरे परसन पर एसिड डाल दिया और उस एसिड से उस परसन का डेमेज हो गया क यानि कि इसकी बॉडी इंजएट होगी तब यह section apply होता है तो इस section में 10 साल तक की सजाय है I mean इस crime में 10 साल तक की सजाय है और non-bailable offence है, cognizable offence है यानि कि काफी serious type का offence है Got it? और fine भी है यानि कि जो prosecution है जिसने accused है जिसने acid डाला है उसको fine भी देना पड़ेगा as a compensation Got it? कि उसका नुकसान होगा है काफी उसकी body injured होई है उसकी body जल गई है तो उस person को उसे fine देना पड़ता है as a compensation वो depend करता है court के उपर और case के circumstances के उपर Got it? कि acid कितनी quantity का उसके उपर गिरा suppose थोड़ा सा गिरा बिलकुल थोड़ा सा उसे कुछ पता ही नहीं चला तो ऐसे मैं आप compensation नहीं ले सकते Got it? Even case भी नहीं कर सकते अब काफी सारी damage हुई है body तब आप ले सकते हों So generally depend on conditions and circumstances Got it? So I will see you in the next video Bye